हेलो एवरीवन, मैं हूं आपका होस्ट अंशुमन और आप देख रहे हैं the bihar explorer। तो काफ़ी सारे न्यूज़ हैं हमारे पास, आज हम जल्दी से वीडियो शुरू करते हैं। आज से जो तीन जोड़ी ट्रेनें हैं वो muzaffarpur से होके गुजरेंगी। आपको बता दूं कि जान दानापुर जोगबनी, दानापुर एक्सप्रेस सहित तीन जोड़ी नई ट्रेनों का शनिवार से परिचालन होगा, यानी आज से ही परिचालन शुरू होगा। प्रधानमंत्री जो है वो आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इसका उद्घाटन करेंगे। साथ ही आपको बता दूं कि सोनपुर से वैशाली के बीच नए मेमो सवारी गाड़ी की शुरुआत होगी। दानापुर से Jogbani via Darbhanga express train की शुरुआत, हाजीपुर रामदयालु नगर रेल खंड का दोहरीकरण। मुझे तो पता था कि हाजीपुर और रामदयालु नगर के बीच जो, जो पटरियां हैं वो डबल लेन है, पता नहीं ये क्या ही दोहरीकरण, मुझे नहीं समझ में आ रहा। बरौनी बछवाड़ा रेलखंड की तीसरी और चौथी लाइन, इसका शिलान्यास होना है और हाजीपुर बछवाड़ा रेलखंड का दोहरीकरण फाइनल हो चुका है, तो उसका आ, जो है ओपनिंग होगा आज। तो आप सब जान रहे हैं इस साल तो इलेक्शन है, तो उसके कारण काफ़ी सारा सौगात मिलने वाला है लोगों को। तो बात कर ले मेसी की, मेसी जो है उसके लोगों की तो किस्मत खुल गई है। muzaffarpur देहरादून सहित पांच जोड़ी ट्रेनें हैं, उनका मेसी पे, मेसी स्टेशन जो है उस पर ठहराव होगा। तो ये मेसी के लोगों के लिए काफ़ी सहूलियत वाली बात है। और साथ ही बता दूं कि सूर्य यमुना जो शहीद एक्सप्रेस है वो धामपुर स्टेशन पे भी रुकेगी। तो बात कर ले लीची की, तो लीची का पैदावार इस बार काफ़ी ज़्यादा लग रहा है कि होने वाला है और दक्षिण अफ्रीका और नीदरलैंड के लोग भी इसका स्वाद इस बार चख सकेंगे। तो आपको बता दूं कि मई के दूसरे सप्ताह में कुलगी उपकरण और 300 एसी वैन के साथ पहुंचेंगे प्रतिनिधि। शुगर प्लम जो कंपनी है वो muzaffarpur से करेगी 250 टन लीची की खरीदारी। नॉर्मल जो लीची होते हैं उनका तो स्वाद अच्छा लगता ही है और शाही लीची की तो बात ही दूसरी है। बात कर लें शहर के 150 जो आउटलेट है कलवर्ट और नाले की होगी सफाई। आपको बता दूं कि एक सौ सैंतीस किलोमीटर नाला का साफ सफाई होना है और इसका जो अल्टीमेटम है वो इकसठ दिन का रखा गया है, यानी एक सौ इकसठ दिन में एक सौ सैंतीस किलोमीटर नाले का साफ सफाई करना है। आ, क्योंकि ये बारिश से पहले करना होगा, नहीं तो बारिश आने के बाद तो ये नामुमकिन ही है। साथ ही बता दूं कि muzaffarpur सहित चार जिलों में खुलेगी डिजिटल lab. muzaffarpur के अलावा नालंदा, गोपालगंज और सिवान में जो है वो डिजिटल lab खुलने जाएगा। ऑनलाइन जो है वो इलाज नहीं होने पर खुल रहे हैं डिजिटल lab. पीरामल जो संस्था है उसको दी गई है डिजिटल lab की जिम्मेदारी। मार्च के पहले हफ्ते में ही सदर अस्पताल में जो है वो lab की शुरुआत हो जाएगी। स्मार्ट सिटी के बारे में तो इतनी अच्छी खबरें हैं और इतना अच्छा से काम हो रहा है कि क्या ही कहा जाए।
आप लोग समझ ही गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। बात कर ली जाए स्मार्ट सिटी, जून तक Sikandarpur मन का जो सौंदर्यकरण हो रहा है यानी ब्यूटिफिकेशन हो रहा है वो पूरा नहीं हो सकेगा। यानी मैंने जैसा कि कहा था पिछली बार भी कि बहुत सारा काम बाकी है और बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। आ, प्लस जो प्रोजेक्ट हटा दिए गए थे 40 से 45 करोड़ के, वो भी वापस आ गए हैं, तो और नामुमकिन हो गया है ये काम पूरा होना जून तक। जून तक क्या इस साल के एंडिंग तक ये काम नहीं होगा। हालांकि बता दूं जो पेपर में छापा गया था इससे पहले करबला रोड के बारे में कि कितना हालत ख़राब है, कैसे वन वे का पालन होगा, उसी कारण करबला रोड को बंद कर कर बनाया जा रहा है, तो इससे आने जाने में सहूलियत होगी। आपको बता दूं कि ये जो चेकिंग के लिए भारत सरकार के डिप्टी डायरेक्टर जो आए हैं वो इस चीज़ का निरीक्षण कर रहे हैं, यानी हर जगह घूम घूम कर प्रोजेक्ट्स को चेक कर रहे हैं
कि किस हिसाब का काम हो रहा है, तो वो भी परेशान है ये चीज़ देखते हुए, बहुत ही नाराज़ है। आपको बता दूं कि ये तीन दिवसीय दौरे पर पहुंचे भारत सरकार के प्रतिनिधि शनिवार को सड़क नाला का काम देखने के साथ बैरिया बस स्टैंड का जायजा लेंगे। डिप्टी जो डायरेक्टर होते हैं वही स्मार्ट सिटी के नॉमिनी डायरेक्टर भी होते हैं, आपको पता ही होगा इस बारे में। तो स्मार्ट सिटी के 19 प्रोजेक्ट्स में से टाउन हॉल समेत 10 प्रोजेक्ट का काम पूरा हो चुका है। Command control building, master integrated system और इंदिरा पार्क, युवा सनी पार्क व सिटी पार्क का जीर्णोद्धार भी आ, का भी काम जो है वो पूरा हो चुका है। डीएम आवास जो है उसके सामने नया पार्क भी बना है। टाउन थाना से लेकर हरिसभा चौक तक सड़क नाला का निर्माण पूरा हो चुका है। शहर में जो चिन्हित किए गए लक्ष्मी चौक से लेकर Sikandarpur व अन्य इलाकों में दस हज़ार घरों से गंदा पानी निकालने के लिए सेवरेज प्रोजेक्ट का काम चल रहा है। इसी प्रोजेक्ट के तहत जो है वो दाऊदपुर में दाऊदपुर जो कोठी है उसमें S T P S T P जो है उसका निर्माण चल रहा है। ये जो पिक्चर है वो देख सकते हो कि जो स्मार्ट सिटी के तहत एसटीपी का जो बनाया जा रहा है उसका जायज़ा ले रहे हैं जो केंद्रीय प्रतिनिधि आए हुए हैं वो। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। ऐसे ही वीडियोस के लिए आप हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।